Hello everyone, मेरा नाम है keshav, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। हम लोग पिछले वीडियो में conquest of punjab का पार्ट 1 कवर कर चुके हैं, ये उसी वीडियो का पार्ट 2 है conquest of punjab का। हम लोग modern history सीरीज कवर कर रहे थे। पिछले वीडियो में हम लोगों ने देखा था किस तरीके से Maharaja Ranjit Singh के डेथ के बाद उनके बेटे जो होते हैं वो सारे रूल करना स्टार्ट कर देते हैं पूरा सिख अंपायर पर, जिसके अंदर रानी जिंदल जो है एज ए रीजेंट रूलर बनती हैं और दलीप सिंह जो है वहाँ के महाराजा बनते हैं। ठीक है, कुछ समय बाद क्या होता है कि वहाँ के वजीर जो होते हैं लाल सिंह बन जाते हैं और उन उसी ईयर जो है तेजा सिंह को अपॉइंट कर दिया जाता है कमांडर ऑफ द फोर्सेस। ठीक है, तो इस तरीके से सिख अंपायर जो है Maharaja Ranjit Singh के बाद रन कर रहा था। लेकिन क्या होता है कि उसके बाद फर्स्ट anglo-sikh war होता है। कुछ इमीडिएट और कुछ काउजेस के कारण उन सब चीज़ों को हम लोग देखेंगे। treaty of lahore होती है, सेकंड anglo-sikh war होता है और इन सब चीज़ों के कारण बाद में क्या होता है कि ब्रिटिश जो है ओवरटेक कर लेते हैं पूरे के पूरे punjab को। तो बहुत कुछ आज की वीडियो में आपको देखने को मिलेगा, इस वीडियो को पूरा देखिएगा, इस वीडियो पे बने रहिए। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं की है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, इस बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा फॉर मोर इन्फॉर्मेशन नोटिफिकेशन। और आप चाहें तो facebook, इंस्टा और telegram चैनल्स को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां आने वाली हर वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहेंगी। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज के वीडियो में सबसे पहले बात करते हैं फर्स्ट anglo-sikh war की। सो, पिछले वीडियो में हमने देखा था कि रानी जिंदल जो है वो एज ए रीजेंट काम करती रहती हैं और दलीप सिंह जो है वो बन जाते हैं वहाँ के महाराज। ठीक है, अब क्या होता है कि जैसे ही वजीर बनते हैं लाल सिंह, ठीक है, लाल सिंह वजीर बनते हैं और तेजा सिंह को अपॉइंट कर दिया जाता है commander of the forces. So होता यूं है कि सिख आर्मी जो है एक छोटी सी एक उनसे क्या होती है कि उनकी पूरी की पूरी आर्मी जो है ना सतलज रिवर को क्रॉस कर देती है। होता यूं है कि ऐसा नहीं है कि वो गलती से क्रॉस करती हैं, वो जानबूझ के क्रॉस करती हैं, क्योंकि आप थोड़ा मैप से समझेंगे कि मोरान नाम की एक गांव, देखिए ये क्या है कि सतलज रिवर है, ठीक है, सतलज रिवर के किनारे एक मोरान नाम का गांव है, ठीक है, और यहाँ पर है फिरोजपुर, ठीक, फिरोजपुर। ये जो पार्ट है पूरा का पूरा ये है north west part, north west India का नॉर्थ वेस्ट, और ये है पूरा साउथ पार्ट। साउथ पार्ट में यहाँ ब्रिटिश के डोमिनेंस है, ठीक है, यहाँ है Britishers और यहाँ है सिख्स, ठीक है। अब ये जो सिख पार्ट है इन दोनों के बीच में एक बाउंड्री लाइन है, वो है सतलज रिवर की। मोरैन नाम का गांव जो है यहाँ पर पड़ता है, ये मोरैन नाम का गांव के अंदर क्या है कि बहुत ज़्यादा इन पे विवाद है, इनके अस्तित्व के ऊपर विवाद है। Britishers कहते हैं कि ये हमारे अंडर आता है और सिख्स कहते हैं कि नहीं ये हमारा गांव है, ठीक है। सो होता यूं है कि Britishers जो है बहुत बड़ी मात्रा में यहाँ पर डिप्लॉय करते हैं अपने आर्मी को, ठीक है, उनकी आर्मीज बहुत ज़्यादा डिप्लॉय। अब कोई भी बॉर्डर फ्रंट के ऊपर अगर सामने वाले, अब सामने वाला कोई भी कंट्री अगर बहुत बड़ी मात्रा में आर्मी को डिप्लॉय करके रखता है तो उसका रीज़न ये होता है कि एक उसके ठीक सामने वाला जो भी कंट्री होगा वो उसके अंदर एक कहीं ना कहीं डर क्रिएट होगा कि कभी भी ये ओवरटेक कर सकता है, ठीक, कभी भी हमला कर सकता है, कभी भी ये कैप्चर कर सकता है। तो इसकी वजह से सिख क्या करते हैं कि सिख भी अपने आर्मीज को इस मोरैन गांव में क्या करते हैं कि शिफ्ट करना स्टार्ट करते हैं कि मोरैन गांव में अगर हम लोग अपना बेस कैंप बना लेते हैं तो कहीं ना कहीं हमको ये बहुत बड़ा प्रिविलेज मिलेगा कि जब भी अगर Britishers अटैक भी कर देंगे तो हम उनको रेजिस्ट कर सकें, उनको रोक सकेंगे, ठीक है। तो ये रीजन से क्या होता है, मोरैन गांव में जैसे ही Britishers के जगह पर सिख जो है अपनी आर्मीज को डिप्लॉय करना स्टार्ट करते हैं, वहीं Britishers को एक मौका मिल जाता है कि अब तो सिख पे अटैक कर लिया जाए। होता यूं है कि बहुत, ये तो एक इमीडिएट काउज होता है, ठीक है, ये एक इमीडिएट काउज होता है, बहुत सारे जनरल काउजेस भी हैं इसके पीछे, ठीक है। जनरल कॉजेज की बात करते हैं तो जनरल कॉजेज में अनार्ची जो है ना, लाहौर में क्या है कि लाहौर जो पूरा का पूरा किंगडम है जहाँ से Maharaja Ranjit Singh जो है गवर्न करते हैं, उनका जो कैपिटल है, वहां पर जैसे ही महाराजा सिंह रंजीत सिंह की डेथ हो जाती है तो पावर स्ट्रगल बहुत ज़्यादा स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। पावर स्ट्रगल इसलिए आप ऑब्वियसली देख चुके होंगे कि जितने भी रंजीत सिंह के जितने भी बेटे आते हैं उन सबका धीरे धीरे या तो वो मर जाते हैं या फिर उनके जितने भी वजीर आते हैं उनका जो है उनका मर्डर कर दिया जाता है। ये रीज़न दिखाता है, ये सारी चीज़ों को दिखाता है कि कहीं ना कहीं पावर स्ट्रगल बहुत ज़्यादा स्टार्ट हो चुका है। और महाराजा महाराजा रंजीत सिंह जो थे वो बहुत ज़्यादा इफिशियंट जो है और एडमिनिस्ट्रेटिव बहुत अच्छा डिसीजन लेने वाले एक लीडर थे, ठीक है। उनके जाने के बाद क्या होता है कि कोई भी ऐसा इफिशियंट लीडर नहीं होता है सिख के अंदर जो इतनी अच्छे तरीके से लीडर पूरा का पूरा सिख को है लीडरशिप दे सके और संभाल सके एडमिनिस्ट्रेशन को, ठीक है। दूसरी बात यह है कि सिख के अंदर क्या होता है कि इंग्लिश और इंग्लिश मिलिट्री जो है कैंपेन जो है क्या होता है कि जैसे ही ग्वालियर और सिंध को जिस तरीके से Britishers ने कब्जा किया था, तो Britishers ने जिस तरीके से कब्जा किया तो ये कहीं ना कहीं शो करता है, और अफगानिस्तान के जो कैंपेन उनका था ये शो करता है कि वो कभी ना कभी वो एनेक्शन कर सकते हैं। बगल के सिंध को कैप्चर कर लिया, ग्वालियर को कैप्चर कर लिया, मराठा को ऑब्वियसली आप आपने वीडियो में देखा कि मराठा को किस तरीके से उन्होंने कैप्चर किया। तो ये सारी चीज़ों को punjab के लोग जो है वहाँ के जो लीडर्स थे ना उनके रंजीत सिंह के बाद, वो ऑब्जर्व कर रहे थे कि जब ये जो है इन सब जगहों को अगर कैप्चर कर सकते हैं तो अगर हम अपनी आर्मी को अलग अलग जगहों पर डिप्लॉय करके नहीं रखते हैं तो हो सकता है कि एक टाइम के बाद ये हम लोग पे भी अटैक करके हमारे पूरे के टेरिटरी को ही कब्जा कर सकते हैं, ठीक है। Increase in number of troops station near the border. अब थर्ड पॉइंट ये है कि ये जो बॉर्डर था ऑब्वियसली मैंने मैप में दिखाया सतलज के किनारे जो मोरैन गांव था और फिरोजपुर है, उस जगह पे इतना ज़्यादा डिप्लॉय कर रहे थे ब्रिटिशर Britishers जो है अपनी आर्मी को, ये भी बहुत बड़ा रीज़न था कि Britishers के खिलाफ सिख में एक बहुत बड़ी चल रही थी, कहीं ना कहीं घमासान चल रही थी कि हो सकता है कि Britishers जो है हम पे अटैक करने वाले हैं। और ये रीज़न जैसे ही मोरैन गांव पे क्या होता है कि सिख जो है अपने आर्मी को डिप्लॉय करते हैं, वैसे ही Britishers को मौका मिल जाता है और अटैक कर देते हैं। ठीक है, होता यूँ है कि जैसे ही लड़ाई स्टार्ट होता है, so course of the war ये होता है कि Britishers Britishers जो है मात्र 20 से तीस हजार ट्रूप्स लेके आते हैं और वहीं सिख जो है पचास हजार मेंस के साथ होते हैं। ठीक है, लेकिन इनके साथ एक बहुत बड़ी दिक्कत होती है। ठीक है, इनका जो ओवरऑल कमांडर होता है लाल सिंह, ठीक है, लाल सिंह और तेजा सिंह, ठीक, लाल सिंह जो होता है वजीर और तेजा सिंह जो होता है वो कमांडर। इनकी वजह से ये सब क्या होते हैं कि ये पूरा का पूरा मतलब मान के चलिए कि जो फर्स्ट वॉर हुआ, फर्स्ट anglo-sikh war, ये कुछ वैसा ही हुआ जैसे पलासी हुआ था। ठीक है, पलासी जैसे हुआ था सेम वैसा ही हुआ। यहाँ पर अंदर के ही लोगों ने सारी सारी इंफॉर्मेशन पास कर दी Britishers को, और जो वॉर हुआ वो सिर्फ नाम मात्र का हुआ, लड़ाई हुआ ही नहीं। जैसे ठीक पलासी में हुआ था सेम कुछ वैसा ही हुआ मीर काजिम के साथ जो हुआ था। ठीक है, मीर जफर और मीर काजिम का जो सिस्टम आपने देखा था सेम वैसा ही कुछ यहाँ पर देखने को मिला और जो है सिख्स हार गए। हारने के बाद ट्रीटी होती है, treaty of lahore होती है 8 मार्च को 1846 में। अब एंड होता है फर्स्ट anglo-sikh war का, तो फोर्सेस जो होते हैं वो इनको क्या बोलता है कि Britishers जो है ना इनको फोर्स करते हैं कि एक बहुत ही ह्यूमिलेटिंग ट्रीटी के लिए। ठीक है, वो ट्रीटी जो होती है 8 मार्च 1846 में होती है। मेन फीचर्स उसके अंदर क्या है कि वॉर के लिए जितने भी पैसे लगे उसमें 1 करोड़ रुपए देने पड़ेंगे सिख्स को, Britishers को। ठीक है, Britishers को मिलेंगे कितने, 1 करोड़ रुपए। ठीक है, जलंधर दोआब, जलंधर दोआब जो है Britishers ले लेंगे सिख से। अब देखिए जलंधर दोआब लेने का बहुत बड़ा रीज़न होता है कि जलंधर जो है वो दोआब, दोआब क्या होता है कि मान लीजिए एक नदी बह रही है या दो ट्रिब्यूटरी है, दो नदियों के बीच का जो जमीन होता है उसको कहते हैं दोआब। ठीक है, punjab भी इसी तरीके से 5 नदियों के बीच का जमीन है तो इसलिए उसको punjab कहते हैं। पंज आब, पंज जोड़ आब, ठीक है, दो जोड़ आब, आब मीन्स जो नदी, जो जगह होता है, दो मीन्स दो और आब मीन्स दो नदियों के बीच का जगह। ठीक है, तो ये सब ज्योग्राफिकल टर्म्स है। तो बेसिकली क्या है कि अब ब्यास और सतलज के बीच जो आता है जलंधर, तो ये जो है Britishers अपने अंदर ले लेते हैं, क्योंकि जो नदी के दो नदियों के बीच का जो ज़मीन है ये बहुत ही ज़्यादा उपजाऊ होता है, और जितना उपजाऊ ज़मीन होगा उतना ज़्यादा रेवेन्यू उनके जनरेट होगा, इसलिए जलंधर जो है अपने पास ले लेते हैं, ठीक है। उसके साथ साथ और क्या होता है कि देखिए पांच जगहें जो हैं, पांच जगह लड़ाई होती है और पांचों जगह Britishers जो है हार जाते हैं, सॉरी सिख जो है हार जाते हैं, ठीक है। मुदकी जो दिसंबर 18 को होता है, फिरोज शाह जो 21 और 22 दिसंबर को, फिर उसके बाद बुदेलवल अलीवाल ये 28 जनवरी, फिर उसके बाद सोब्रॉन, फिर है लाहौर। लाहौर तो बेसिकली ये ऐसे ही जीत लेते हैं, ठीक। 1846 को टोटल पूरी तरीके से फरवरी में 1846 में ये Sikh first anglo Sikh war खत्म होता है, ठीक है। सो Britishers जो है, और उसके बाद अब ये ट्रीटी की ही बात कर रहे थे, तो ट्रीटी में जलंधर लेने के बाद अगला पॉइंट क्या है कि अगला पॉइंट ये है कि ब्रिटिश का एक आदमी जो है हेनरी लॉरेंस, वो रहेगा आपके रेसिडेंट, आपके जहाँ लाहौर है वहाँ पर एज ए रेसिडेंट रहेगा। ये बहुत ही ज़्यादा क्रूशियल पॉइंट है, क्योंकि यही हेनरी लॉरेंस जाकर के बाद में चीफ कमिश्नर बनने वाले हैं पूरे के पूरे punjab का। तो होता यूँ है कि ये जो हेनरी लॉरेंस है, हेनरी लॉरेंस जो है वहाँ जाकर के रहेंगे और डे टू डे जो भी एडमिनिस्ट्रेशन होगा वहाँ का, उनके अंदर ये इंटरफेयर करेंगे। अब ये हर चीज़ में इंटरफेयर करना स्टार्ट कर देंगे, हर डिसीज़न में इनका डिसीज़न आना ज़रूरी है, ठीक है। स्ट्रेंथ जो है सिख आर्मी की उसको कम की जाएगी। अगला पॉइंट ये है कि सिख आर्मी को कम की जाएगी। दलीप सिंह को क्या किया जाएगा कि रिकॉग्नाइज कर दिया जाएगा रूलर, और ठीक है, और रानी जिंदल को जो है, रानी जिंदल एज ए रीजेंट, ठीक है, और लाल सिंह को वजीर बना दिया जाता है, ठीक है। अब दे वर फोर्स्ड, उसके बाद क्या होता है कि अब 1 करोड़ रुपए तो देने हैं, ठीक है, 1 करोड़ रुपया अब सिख्स को देने हैं Britishers को, तो उनके पास उतने पैसे नहीं होते हैं। उतने पैसे नहीं होने के बाद उनको फोर्स किया जाता है कि अब ज़बरदस्ती क्या है कि कश्मीर और जम्मू दोनों के दोनों बेच दीजिए, बेचिए, बेच करके जो भी पैसा आएगा वो हमको चुकाइए। जो पैसा आता है वो बेच दिया, उस बेचा जाता है गुलाब सिंह को, ठीक है, गुलाब सिंह को बेच दिया जाता है और उसके बदले 75 लाख रुपए आते हैं जो Britishers के खाते में जाते हैं, ठीक है। अब ट्रीटी ऑफ, अब नया ट्रीटी होता है, ठीक है, नया ट्रीटी होगा जिसके ट्रीटी ऑफ बराईबॉल होगा, ठीक है।
अब भैरोवाल होगा। अब भैरोवाल जो होगा ट्रीटी, ये सिख जो है इससे सेटिस्फाइड नहीं होते हैं। लाहौर की जो ट्रीटी होती है इससे बिल्कुल सेटिस्फाइड नहीं होते हैं। ऐसा होता है कि इनका तो सब कुछ छिन गया, ठीक है, इनका जो है जम्मू और कश्मीर जो है वो बिक गया, ठीक है, इनके अंदर डिसीजंस जो भी लेने होंगे अब हेनरी लॉरेंस से ही, उनके डिसीजन की सहमति से ही कोई भी नया डिसीजन होगा, ठीक है। तो इस तरीके से क्या हो रहा है कि नया ट्रीटी होता है ट्रीटी ऑफ भैरोवाल। अब सिख जो है सेटिस्फाइड बिल्कुल नहीं होते हैं, जो भी इशू होता है कश्मीर वाला तो वो रिवेल करते हैं। जैसे ही वो रिवेल करते हैं, रिवेल करना स्टार्ट करते हैं, दिसंबर 1846 में ट्रीटी ऑफ वेरोवल होती है, ठीक है, भैरोवल होती है, इनको साइन किया जाता है। अब इसके प्रोविजन के अकॉर्डिंग रानी जिंदल को रिमूव कर दिया जाता है। अब एक और नया बात होता है कि भाई रानी जिंदल को रिमूव कर दिया जाए, इनको रिमूव करके क्या कर दिया जाए कि अब इनको जो है पेंशन दे दी जाए, ठीक है, इनको हटाया जाएगा। अब उनको रीजेंट से हटा दिया जाए। रीजेंट से उनको हटाने के बाद अब क्या हुआ कि काउंसिल बनेगी, ठीक है। अभी काउंसिल जो बनेगी रिजेंसी की, अब जो रिजेंसी बनेगी मतलब जो काउंसिल बनेगी, इस काउंसिल के अंदर 8 सिख सरदार होंगे, ठीक है, और उनका जो हेड होगा वो होगा हेनरी लॉरेंस, ठीक है। अब हेनरी लॉरेंस जो होगा उनका हेड होगा और सबसे ऊपर और उसके नीचे जो होंगे टोटल 8 सिख काम करेंगे, ठीक है। अब इस तरीके से क्या होगा कि पूरा का पूरा काउंसिल तैयार हो गया। अब इस काउंसिल से पूरा का पूरा पंजाब चलेगा। अब उसके बाद क्या होता है कि सेकंड बात करेंगे हम लोग सेकंड anglo-sikh war की। तो इस तरीके से काउंसिल तो बन गया, तो काउंसिल बन गया। अब क्या होगा कि अब ये काउंसिल भी लोगों को पसंद नहीं आएगा। अब ये बिल्कुल, क्योंकि पंजाब था ना, पूरा का पूरा पंजाब चेंज हो चुका। पहले क्या था कि यहाँ के रूलर थे, ठीक है, मानते हैं दलीप सिंह थे, मानते हैं कि शेर सिंह ही थे, जो भी थे, लेकिन थे तो वो सिख के ही ना। डिसीजन जो थी उनकी अपनी डिसीजन होती थी। मान लीजिए कि बहुत अच्छी डिसीजन, एक्सपेंशन नहीं हो रहा है सिख का, लेकिन थे तो वो सिख ही ना, अपने अंडर में ही जो भी डिसीजन होता उनका अपना कल्चर, अपने लोग ही डिसीजन ले रहे थे। अब लेकिन क्या हो रहा था कि हेनरी लॉरेंस जो था कि वो काउंसिल का हेड था, जो भी डिसीजन लेगा वो डिसीजन लेगा, ठीक है, जो भी डिसीजन उसके अकॉर्डिंग ही होगा। तो वो किसके फेवर में होगा, वो सारा का सारा ब्रिटिश के फेवर में होगा। लेकिन पहले जो भी डिसीजन होता था वो डिसीजन होगा सिख के फेवर में। तो होता यूं है कि आप ये थोड़ा मैप देख लीजिए, सेकेंड anglo-sikh war होगा, उससे पहले आप ये देख लीजिए, ये है मुल्तान, ठीक है। अब ये मुल्तान का जो राजा होता, गवर्नर होता है सिख के तरफ से, वो होता है मुलराज, वो रिवॉल्ट करना स्टार्ट करेगा, ठीक है। उसको वो रिवॉल्ट करेगा, उस चीज़ को बहुत अच्छे तरीके से हम लोग समझेंगे कि कैसे मुल्तान का जो गवर्नर होता है मुलराज रिवॉल्ट करता है, उसको जो है बाकी जितने भी सिख के गवर्नर्स होंगे उसको सपोर्ट करेंगे, ठीक है। शेर सिंह भी उसको सपोर्ट करेगा।
अब देखिए होता यूं है कि जैसे ही defeat of first anglo Sikh war, जैसे ही ये लोग हार जाते हैं, उसके बाद जो ट्रीटीज होती हैं लाहौर और भैरोवल की, तो बहुत ज़्यादा ह्यूमिलेटिंग होती हैं, ठीक है। इनह्यूमन ट्रीटमेंट होता है। रानी जिंदल को तो क्या होता है कि उनके तो गहने तक उतरवा लिए जाते हैं, ठीक है। उनको बनारस भेज दिया जाता है पेंशनर के तौर पे कि जाइए आप जा करके आराम कीजिए और पेंशन लीजिए, ठीक है, यहाँ हम लोग संभाल लेंगे, Britishers का ये होता है। अब ये सारी चीज़ों के अकॉर्डिंग सब कुछ ठीक है, एक्सेप्ट तो कर ही रहे थे क्योंकि ट्रीटी जो साइन की थी, तो सिक्स जो है एक्सेप्ट कर रहे थे सब कुछ। होता यूं है कि इसी बीच में क्या होता है, जो गवर्नर जो होता है मुल्तान का, मूलराज होता है, ठीक है, उसको हटाने की बात चलती है और नए गवर्नर की लाने की बात चलती है। ये डिसीजन कौन लेने वाला है, तो ये डिसीजन लेगा हेनरी, ठीक है। अब हेनरी इस बात को डिसीजन लेगा कि अब मूलराज को हटाया जाए, नया गवर्नर आएगा। ये बात मूलराज को बिल्कुल भी पसंद नहीं आती है, ठीक है, उनको बिल्कुल पसंद नहीं आती, वो रिवॉल्ट करना स्टार्ट कर देता है। रिवॉल्ट में वो क्या करता है, दो इंग्लिश ऑफिसर्स को मार देता है, ठीक, दो इंग्लिश ऑफिसर को मार देता है। और ये इसलिए हटाने की बात चलती है मूलराज को कि रेवेन्यू उनको कलेक्शन ज़्यादा चाहिए था, जो भी रेवेन्यू आ रहा था उनसे वो खुश नहीं थे, उनको रेवेन्यू कलेक्शन ज़्यादा चाहिए, तो मूलराज को हटाओ, नया गवर्नर लाओ। बेसिकली उनको एक पपेट गवर्नर चाहिए, ठीक है। रूलर उनको हमेशा से पपेट रूलर ही चाहिए होता है। पपेट रूलर का बड़ा फायदा होता है, लोग जो है रिवॉल्ट नहीं करें क्योंकि उनके लोग ही वहाँ पे राजा रहेंगे, उनके लोग राजा रहेंगे और वो राजा जो है काम करेंगे Britishers के लिए। पपेट गवर्नमेंट जो पपेट लीडर जो होता है वो Britishers के बड़े काम के होते हैं, ठीक है। तो इनसे क्या होता है कि अब मूलराज को हटाने की बात चलती है, मूलराज रिवॉल्ट कर देता है, मर्डर कर देता है दो इंग्लिश ऑफिसर्स का, ठीक है, नए गवर्नर को लाने की बात पे, ठीक है। शेर शेर सिंह को भेजा जाता है कि जाओ जाकर के, शेर सिंह जो है ट्रीटी के अंडर आए हुए हैं, ठीक है, Britishers के ट्रीटी के अंडर है। शेर सिंह को भेजा जाता है कि जाओ मूलराज को जो है इन, इसके रिवॉल्ट को सप्रेस करो, लेकिन मूलराज को जाकर के वो ज्वाइन कर लेते हैं शेर सिंह, डायरेक्ट शेर सिंह जाकर के मूलराज को ज्वाइन कर लेते हैं। अब जो है ये पूरा का पूरा एक रिवॉल्ट जो है बहुत बड़ा रूप लेने वाला है और ये जो है काउज बनेगा सेकेंड anglo-sikh war का, ठीक है। देन जो गवर्नर जनरल होते हैं उस समय के इंडिया के, लॉर्ड डलहौजी, लॉर्ड डलहौजी को इसीलिए भेजा ही गया था इंडिया क्योंकि इनका सपना था कि जितने भी ब्रिटिश ब्रिटिश के अंडर में जितने भी जगह हैं इंडिया के अंदर उनका एक्सपेंशन करना, पूरा का पूरा इंडिया जो है ब्रिटिश के अधीन बना देना, ठीक है। ये बहुत ही ज़्यादा हार्ड कोर एक्सपेंशनिस्ट के नाम से जाने जाते हैं। इनका एक्सपेंशन किसी भी तरीके से ब्रिटिश के राज को एक्सपैंड करना ही इसका सबसे बड़ा एम रहा है। ये क्या होता है, इनको मौका मिल जाता है, चलो यही मौका है बहुत अच्छा कि अब रिवॉल्ट तो कर ही रहे हैं, हमारे पास तो बहुत अच्छा मौका है, इसी बहाने पूरा का पूरा punjab जो है जीत लेते हैं, ठीक है। ये लॉर्ड डलहौजी का पूरा का पूरा अब कारनामा होगा।
अब क्या होता है, कोर्स ऑफ द वॉर होता है। कोर्स ऑफ द वॉर को थोड़ा समझेंगे कि इसके अंदर क्या होता है, लॉर्ड डलहौजी खुद ही punjab पहुंच जाते हैं, ठीक है। तीन इंपॉर्टेंट बैटल होता है फाइनल एक्स, punjab को पूरा जीतने से पहले तीन इंपॉर्टेंट बैटल होता है। बैटल ऑफ रामनगर होता है, ठीक है, जिसके अंदर सर ह्यूज ग्यू जो कमांड करते, कमांड इन चीफ होते हैं। बैटल ऑफ, बैटल ऑफ चिल्लवाला, ठीक है, चिल्हानवाला। अब ये होता है जनवरी में 1849 में। उसके बाद गुजराती, गुजरात जो है बेसिकली हमारा भी गुजरात नहीं, ठीक है, ये गुजरात झेलम नदी के किनारे वाला, ठीक है, झेलम नदी के किनारे वाला ये बैटल ऑफ गुजरात होता है फरवरी 21 को 1849 में। अब इस तरीके से सिख आर्मी जो है रावलपिंडी में फाइनली जो है सरेंडर कर देती है और जो अफगान के जो अलायंस होते हैं उन सबको खदेड़ दिया जाता है। अब पूरी तरीके से जो है सिख जो है इसके अंडर में आ चुकी है, ब्रिटिश के अंडर में आ चुकी है। ब्रिटिश के अंडर में आने के बाद पूरा का पूरा अब punjab जो है अब ब्रिटिश के अंडर में आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से क्या हुआ कि अब punjab को देखिए दो anglo-sikh war में ही पूरा punjab जो है Britishers अपने अंडर में ले लेते हैं। लॉर्ड डलहौजी बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं, उनको तो बस मौका चाहिए कि अपने ब्रिटिश साम्राज्य को एक्सपेंशन करने का, एक्सपेंशन का मौका मिला। मूलराज ने जैसे रिवॉल्ट किया, चलो शेरशाह ने ज्वाइन किया, उनको लगा पूरा punjab रिवॉल्ट कर रहा है, पूरा का पूरा punjab जो है अपने अंडर ले लेते हैं, ठीक है, बस उनको मौका चाहिए था। अब रिजल्टेंट क्या निकलता है, रिजल्टेंट ये निकलता है कि जैसे सरेंडर होता है, सरेंडर की वजह से सिख आर्मी पूरी की पूरी सरेंडर कर देती है शेर सिंह के साथ 1849 में, और punjab पूरा का पूरा एनेक्शन हो जाता है, ठीक है। इसके लिए क्या होता है कि लॉर्ड डलहौजी को ब्रिटिश पार्लियामेंट से क्या होता है कि उनको थैंक्स भी मिलता है, जो अर्ल उनको मिलता है, उनके सर्विस के लिए उनको अर्ल मिलता है, ठीक है, डेजिग्नेशन मिलता है अर्ल ब्रिटिश पार्लियामेंट से, ठीक है। उनका प्रमोशन कह सकते हैं कि प्रमोशन ही समझ लीजिए, उनको एक तरह के से बहुत बड़ा इनाम मिलता है कि चलो आपने बहुत बड़ा एक्सपेंशन काम किया, अपने punjab को हरा दिया, ठीक है, पूरा का पूरा punjab एनेक्शन कर लिया, सिख को हरा दिया, ठीक है। अब क्या होता है कि तीन मेंबर्स का बोर्ड वहां बना दिया जाता है। अब जैसे ही वहां पे होगा तो कुछ तो करना पड़ेगा, अब राज कौन करेगा, तो उसके लिए क्या होता है कि वहां पर तीन मेंबर्स का एक बोर्ड बना दिया जाता है, ठीक है। अभी जो बोर्ड बनेगा तो बोर्ड के अंदर क्या होगा कि हेनरी लॉरेंस रहेंगे, ठीक है, उनका तो रहना बहुत ज़रूरी है, वो तो पहले ही से जाकर के बैठ गए थे कि चलो भाई अब हमारा जो है यहाँ पर राज आने वाला है, ठीक है, रेसिडेंट सबसे पहले उन्हीं को भेजा गया था। तो क्या होता है कि तीन मेंबर का बोर्ड बन जाता है गवर्न करने के लिए punjab को, जिसके अंदर हेनरी लॉरेंस, ठीक है, हेनरी लॉरेंस खुद होते हैं, लॉरेंस के ब्रदर होते हैं, ठीक है, एंड चार्ल्स मैंसिल, ठीक है, Henry and John and Charles Manson. लेकिन 1853 में बोर्ड को फिर से ख़त्म कर दिया जाता है और हेनरी लॉरेंस को चीफ कमिश्नर बना दिया जाता है वहाँ का। ठीक, तो इस तरीके से क्या होता है कि चीफ कमिश्नर बन गए अब कौन, हेनरी लॉरेंस, और इस तरीके से पूरा का पूरा punjab जो है ब्रिटिश के अधीन हो गया। अब कह सकते हैं कि punjab जो है पूरा का पूरा सिख जो है अब ब्रिटिश के अधीन आ गए। वहाँ पर जितने भी उनके पॉलिसीज थे, सब्सिडरी अलायंस, पैरामाउंटसी, सब चीज़ को उनके ऊपर सरमाउंट कर दिया जाता है। ठीक है, सो इस तरीके से punjab का ये लेक्चर खत्म होता है। आने वाली वीडियोस में हम लोग देखेंगे किस तरह उनके अलग-अलग पॉलिसीज़ क्या-क्या थी, उन सब चीज़ों को देखेंगे आने वाली अ-, अ-, और वीडियोस के लिए। तब तक के लिए आप बने रहिए इसी चैनल पे और आपको इसी तरीके से modern history के अलग-अलग वीडियोस मिलती रहेंगी। सो, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.